नमस्कार, स्वागत है आपका और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल remake edupath. हम सबको पता है कि हम सब लोग e Shikshakosh के माध्यम से attendance लगा रहे हैं। इसमें बहुत सारे शिक्षकों की क्वेरीज आई है और लाजमी भी है उस क्वेरी का होना कि सर मार्क attendance तो हम लोग कर रहे हैं, लेकिन CL और SL के संबंध में क्या करना है। तो इसी संबंधित ये वीडियो है। इस वीडियो के माध्यम से आप तक मैं ये बात पहुंचाऊंगा कि CL और SL के संबंध में कैसे करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं और जानते हैं कि क्या हमें करना है। सबसे पहले हम सबको पता होना चाहिए कि 25 तारीख से लेकर आपको 25/6 से लेकर ये आपको 25/9 तक यह क्या है, यह आपको ट्रायल, ट्रायल में है, यानी ये टेस्टिंग फेज में चल रहा है। ये आपको जो ये चल रहा है e Shikshakosh के साथ attendance की प्रक्रिया, ये पूरी की पूरी टेस्टिंग फेज में है। जब कोई चीज़ टेस्टिंग फेज में है और आपके attendance के जब आप ऐप खोलते हैं तो उसका जो डैशबोर्ड है यानी उसका होम पेज है, उसमें आपको कहीं भी CL और SL के लिए कुछ दिख नहीं रहा है, यानी केवल आपको दिखता है मार्क attendance और अपलोड सेव्ड डाटा, जहां आपको मार्क attendance करने के बाद वो डाटा जो है ना ऑटोमेटिक आपको सिंक हो जा रहा है उसकी वेबसाइट पे। तो बात आती है कि CL के लिए और SL के लिए हम क्या करें। हमारे महिला शिक्षिकाओं को SL की ज़रूरत है, CL की ज़रूरत है, पुरुष शिक्षकों को CL की ज़रूरत है और अन्य प्रकार की उनको Leave की ज़रूरत है। तो उस संबंध में क्या करें, जब हम सबको पता ही है कि सारी की सारी चीज़ें टेस्टिंग फेज में है और कोई लिंक उपलब्ध नहीं है, तो अभी जो अभी तक जो आदेश है तो आपको और हमें CL जो है जो पहले ऑफलाइन व्यवस्था से ली जा रही है और SL जो पहले ऑफलाइन व्यवस्था यानी दरखास्त देके जो हम लोग ले रहे थे, एप्लीकेशन सबमिट करके ले रहे थे एचएम से, वही प्रक्रिया चलेगी। क्योंकि अभी इसके लिए कोई ऑप्शन कहीं से उपलब्ध नहीं है, कोई किसी भी तरीके का कोई ऑर्डर पास नहीं है, कोई रेगुलेशन इसके लिए रूल रेगुलेशन नहीं है। जब रूल रेगुलेशन नहीं है तो हम पुरानी परंपरा जो है CL और SL वाले ही करेंगे। नई परंपरा को अडॉप्ट करने के लिए और how to submit our application इसके लिए कैसे करेंगे, उसके लिए कहीं कोई आपको चूँकि सबसे बड़ी बात है कि आपको टेस्टिंग फेज में है, तो बहुत सारे शिक्षकों के मन में ये होगा कि टेस्टिंग फेज में है तो इतना ये इंस्पेक्शन क्यों हो रहा है। इस पर इंस्पेक्शन जो हो रहा है, इंस्पेक्शन के संदर्भ में ये बात कहना है कि शिक्षकों को इसको करने के लिए आदत लगाई जाए, उनको होने वाली जो व्यवहारिक समस्या है उससे जो दो चार हो रहे हैं उससे निजात पाया जाए। तो इसलिए फोर्सफुली निरीक्षण की प्रक्रिया की भी जा रही है और हम सबको पता है कि एक तारीख जुलाई से लेकर और आपको छः सात तक ये आपको इसके बारे में पूरी की पूरी आपको ट्रेनिंग भी दी जाएगी। तो जहाँ तक CL और SL की बात है तो CL और SL जो है हम लोग पहले वाले मोड में ही लेंगे और उसी तरह हम अपना CL और SL का एप्लीकेशन करेंगे। अब बहुत सारे शिक्षकों का ये भी आपको क्वेरीज होगा कि सर वहाँ जब रिपोर्ट आता है तो हम तो एबसेंट दिखते हैं, एबसेंट दिखते हैं, एबसेंट दिखते हैं e Shikshakosh में। तो सर जानना यह है कि जब आप विद्यालय में उस CL के यानी उस छुट्टी के दिन आप हैं ही नहीं, तो विद्यालय के पोर्टल पे तो एबसेंट बिल्कुल दिखाएगा, बिल्कुल एबसेंट दिखाना ही दिखाना है और दिखाना भी चाहिए। तो होगा क्या कि इस एबसेंट का रीजन क्या है, आपने CL लिया है या SL लिया है, आइदर CL और SL। तो एबसेंट के बारे में जब आगे क्वेरीज होगी, जबकि क्वेरी होने जा नहीं रही है क्योंकि ये टेस्टिंग फेज में है, तो इस एबसेंट को जस्टिफाई कैसे किया जाएगा आपके CL और एप्लीकेशन से। आगे भी अगर इस तरह की प्रक्रिया CL और के लिए नहीं आएगा तो जो आप एबसेंटी भेजते हैं, एबसेंटी के माध्यम से वहाँ आपको बीआरसी में चीज़ें पहुँचेंगी, एबसेंटी के माध्यम से बीआरसी में ये चीज़ें पहुँचेंगी कि ये फलाना शिक्षक कितने दिन के लिए, मान लीजिए दो दिन के CL पे है, दो दिन के SL पे है, तो वहाँ जो जब एबसेंटी के माध्यम से जब पहुँचेगा आपका CL और SL, बीआरसी में सबको भेजा जाता है एबसेंटी, तो CL और SL भेजा। एबसेंटी होता क्या है, आपके विद्यालय में अनुपस्थिति की विवरणी, यानी जितने दिन आप एबसेंट हुए हैं उसकी विवरणी भेजी जाएगी। तो मान लीजिए जैसे हम लोगों ने माना था कि दो दिन CL और SL पे है, तो आपके e Shikshakosh पे, e Shikshakosh पे जिस दिन भी एबसेंट होगा, वो जो एबसेंट वाला स्थिति है वो एबसेंट वाले को क्या करेगा, ये CL और SL से जस्टिफाई वो हो जाए कि भाई दो दिन वो व्यक्ति नहीं आया है और चार दिन नहीं आया है, जिसमें वो जस्टिफाई कर देगा कि दो दिन CL पे था और दो दिन SL पे था, क्योंकि एबसेंटी जो भेजा है एचएम ने, एबसेंटी जो भेजा है वो एबसेंटी एचएम के द्वारा गया है बीआरसी में, तो वो उस चीज़ को जस्टिफाई कर देगा और उसके बाद आपके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। और कार्रवाई अभी अभी तो होनी ही नहीं है क्योंकि ये टेस्टिंग फेज में है, इसलिए ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। हमें जो पुरानी परंपरा है एप्लीकेशन के माध्यम से आवेदन दे के हम लोग जो करते हैं, उसी एप्लीकेशन के माध्यम से आपको वो काम करना है। CL और SL के लिए आप आवेदन दीजिए और नॉर्मल तरीके से आप उसको लीजिए। इसलिए कोई नोटिफिकेशन नहीं है, किसी के बरगलाने के उसमें नहीं है। मेरा यही मानना है और मानने के पीछे आधार भी मैंने आपको बता दिया। तो CL और SL से संबंध में इतना ही। मिलते हैं जल्दी ही नए अपडेट के साथ। यदि कोई आपकी क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अपना ख्याल रखें। जय हिंद।